अज़को अगें टो आर क्लास आज पिर कुछ कोशन्स है जो एक्जाम में आये हुए हैं और कुछ कोशन्स ऐसे हैं जिनके आने के चांसे बहुत जाता है तो आईए स्टाट करते हैं आज का फर्स्ट कोशन्स जब्सक्रो़ने के चांधे कोशन decor आजकोशन्स का एकम हुआ है तो आप्स पास उप्षिन्स कीवण हैं ऑम मिंटर इलेक्रोमिटर गैलवन मिटर और स्पेक्ट्रमिटर थेके तो ऑममिटर जो है औरंचैसे अब उसमें पूछा क्या है हमें नेम आप दैसे मीसे servet तु अ वोविया है एक हुर्मींटर है निटो मेट्र कि इसका कर्येक्ट रहें एलेक्ट्रों मेटर्ट का यूज च्वाइर में मेसर करेंगों इससे पोटेंचलों मेज़ेंगे पोटेंचल मेज़े करेंगे तबहुं को गलविनमेन की और प्यूत्र कर यूज small electric current electric current measure करने के लिए हम का मिलेते हैं और स्पेक्टरमीटर का use क्या होता है variation of way of spectrum spectrum measure करने के लिए तो electric resistance measure करने के लिए हम क्या यज़े मिलेते हैंA Allometer का हम use मिलेते हैं तीक है और 渼ocolon güc को simplement business spectrum सब्सक्राइण सब्सक्राइध कि लाव सब्सक्राइण लाते हैं हम सारे उन्सार घ्लाइड में है कि रिएक्टर स्केल जो है हम काम में लेते हैं तो ए जो है इसका करेक्ट आंसर है टो फैटोमेटर इस यूज़ तो मैजर तो फैटोमेटर का जो यूज है वो होता है ओशन देप्थ के लिए देक्षै 2012 कि लिए जो है हम फैटोमेटर का यूज़ करते हैं तो है यूज है है जो है करेक्ट आंसर है ख्योड स्केल ते का गर्रीक करते करते हैं ठीं इने श्वांक S.P. का सकत्ष में करते हैं calm । पहलेंक कि इसमेटीड़ बड़ का इंवेंशन इंवेंशन वैक टो दू अ कि लाइजोँ है लाज्मनों पहरें ने किया थो लुई फॉक वाटेर में ओ लुईस वटरमेझन ने जो है ऐसे सींनल guesses को बनता है तो लुईस वटरमेझन ने जो है फाउंटेन में ने का इनवेंशन केता हुर। ठीच है और बोल पेन का पूछे तो लाजलो बी यह जो थे इन्हों ने इसका फॉंटेन पेन का इंड्वेंशन किया था ठीक है तो डी जो है इसका करेक्ट अंसर है next question की हम बात करें who had invented जीरो जीरो का invention किसने किता तो आप सबी जानते हैं हमारे पास सब्सक्राइब करेक्ट आंसर कोशन इस तरह की सब्सक्राइब कि फर्स्ट पर्सन डॉक्यमेंट जीरो आज नंबर इन वह थे तो ब्रह्मा गुपता जो है इन्होंने डॉक्यमेंटेशन यह जाते हैं और जो और जो अर्यभत है वह जीरो की फर्स्ट इन्वेंशन जिन्हों नेगी वह थे इंडियां थे तो ऑप्शन नम्बर जो इसका और अंसर नैस कोशन की बात करें एरो प्लैन वोज इंवेंटिर इसका करेक्ट आंसर है कि ऑप्शन नम्मर ए जो है इसका करेक्ट आंसर है एडवर्ड जैनर ने जो है चिकिन फॉक्स काव फॉक्स की जो वैक्सिनेशन है वो दी ती और जॉन डॉगलस जो थे इन्होंने क्रेमिनल फिζलोजी पे जो है इन्होंने बुक लिखी है तो आप्शन नम्मर ए जो है इसका करेक्ट आंसर है नेक्ट कोशन की बात करें लोगरितम टेबल्स वाग यंवेंनियर की जो थे जो आने के chances हैं तो आपको याद रखना है invention के उपर बहुत सारे questions आपको एक्जाम में मिलेंगे तो next question है हमारा what is biology तो what is biology जो है study of Moses and liver words जो है इसका correct answer option number C जो है इसका correct answer next question की बात करें तो next question है what is the meaning of the term of topology topology का mean क्या होता है तो it is a study of places and natural features option number A जो है इसका correct answer है ठीक है next question है what do you understand by aerodynamics ठीक है aerodynamics से अब क्या समझते तो it is a movement of flow air of gaze ठीक है it is a science of movement in flow of air और gauge जो है इसका correct answer है next question की बात करें तो next question है हमारा name an instrument which is used to measure density of milk ठीक है तो density of milk अगर पूछे तो लेक्टो मिटर जो है इसका correct answer है ठीक है लेक्टो मिटर जो है दूद की density को मैसर करने के लिए हम काम में लेते हैं और इसने हमें option दिया है बेरोमिटर बेरोमिटर का जो यूज है बेरोमिटर का जो यूज है अट्मोस्पेरिक प्रेशर मेजर करने के लिए हम काम में लेते हैं ठीक है तो बेरोमिटर का जो यूज है अट्मोस्पेरिक प्रेशर के लिए हम काम में लेते हैं और हाइग्रो मीटर हाइग्रो मीटर का जो यूज है रिलेटिव हुमिरिटी ठेक है और हाइड्रो मीटर का जो यूज है वो हम का मिलेते हैं स्पैसिफिक ग्रेविटी के लिए ठेक है तो हमारा जो करेक्ट अंसर है लेक्टो मीटर जो है और अप्शिन नम्मर ए जो है हमारा correct answer है next question की बात करें the energy of food is measured by energy of food किसमें हम measure करते हैं तो calorie जो है इसका correct answer है जो food की energy होती है खाने की energy होती है उसको हम calorie में measure करते हैं बहुत ही easy question है तेक है next question की बात करें तो orientalogy is the steady of किसकी orientalogy का mean क्या होता है तो orientalogy का mean होता है और इंतलो जीका mean जो होता है पक्षी विज्ञान होता है ठीक है तो अपक्षी विज्यान में हम किसका अद्धेन करेंगे किसका study करेंगे तो words क्या हम इसमें study करते हैं तो option number d जो है इसका correct answer है ठीक है हम किसमें करते हैं तो कोई के लिए हम करेंगे तो कोई दो है को इन कॉप्शन नमर्ड कोई जो है इसका correct answer नेक्स कोश्शन है वारा onclosy study of onclosy में हम किसका study करते हैं तो ये medicine की से related है तो medicine जो onclosy है onclosy branch होती है medicine की ठीक है तो जो की deals करती है prevention diagnosis and treatment of cancer ठीक है cancer के लिए यह प्रिया डील करती तो option नमबर बी जो है इसका correct answer cancer ठीक है cancer के लिए यह डील करती तो option नमबर डी जो है option नमबर बी जो है इसका correct answer है cancer on closing एक है next question है हमारा हाउ दा quality is printer is matter तो प्रिंटर की जो quality जो है हम किस पर मैसर करते हैं तो वो होती है dots per inch ठीक है dots per inch जो है इसका correct answer ठीक है dots per inch जो है इसका correct answer है डी जो है इसका correct answer है ठीक है next question है which of the following is called translator इसको जो है हम translator बोलते ही तो हमारे पास option given है data representation ms-dos operating system और language processor तो obviously बात है language processor जो है उसको हम translator हम बोलते हैं ठीक है language processor जो है इसका correct answer है ठीक है next question की बात करें दर सलेक्ट दा example of application software of computer तो जो हमारे पास option है ms word ms excel बोथ a and b और ms-dos तो इसमें से हमसे पूछा है select the example of application software तो इन में से कौन सा जो है application software है तो computer का जो application software होता है वह होता है ms word और ms word ms excel ठीक है word and excel ms ठीक है यह जो है software होते हैं computer के तो option number जो है option number c जो है इसका correct answer है ठीक है c जो है इसका correct answer है next question की हम बात करें तो next question है हमारा which of the which was which was the first successful electronic computer तो parent जो है इसका correct answer है option number a जो है इसका correct answer है ठीक है तो आज के रिए सिर्फ इतना ही next one पे और भी questions आएंगे और जिन्हों ने अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया जाके चैनल सब्सक्राइब करें like कीजिए share कीजिए support कीजिए thank you का ईांगे टिर्म आपित happened all this the झाल झाल